नमस्कार, Jammu samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं ललित खजूरिया। आज हम आपको एक शुद्ध डोगरी सिंगर से मिलाएंगे। मैं शुद्ध इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज की युवा पीढ़ी जो है वो गाने तो गाती है लेकिन शुद्ध डोगरी भाषा में नहीं। सिंगर इसलिए कह रहा हूं शुद्ध क्योंकि जो भी हम फेसबुक पर डोगरी के गाने वगैरह सुनते हैं, आज के युवा, कोई आरजे है, कोई कुछ काम करता है, तो सिंगिंग उनका शौक है, तो गाने काफ़ी ज़्यादा चर्चाओं में भी रहते हैं। मैं बात कर रहा हूं सुनंदित शर्मा की, जो मशहूर हैं D SUN Se। और इनके बारे में आपको बता दूं कि ये एक ऐसे युवा सिंगर हैं जिन्होंने पंजाब की कई फिल्मों में भी आ, संगीत भी दिया है, गाना भी गाया, और तो और हनुमान चालीसा भी इन्होंने अपनी आवाज में रिकॉर्ड किया है। यूट्यूब में आप वो देख सकते हैं। तो अगर पहले वो देख लेते हैं, फिर मैं आपसे चर्चा करता हूं, ठीक है ना? चलिए पहले मैं आपको वो वीडियो दिखा देता हूं।
नेईं थमोंदे वगदे जांदे अक्खियां चों मारन छालां। नेईं थमोंदे वगदे जांदे अक्खियां चों मारन छालां। Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, एह् Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं।
चलिए, आपने देखा, वाकई ये आवाज जो है वो दर्शा रही है कि रियाज भी किया है, स्ट्रगल भी किया है, और साथ ही साथ कहीं ना कहीं दुआओं का भी असर है। D SUN कहूंगा मैं आपको, ठीक है ना? <laughs> D SUN, मुझे ये बताओ, ये संगीत कहां से सीखा आपने, और दूसरा ये कि कितनी स्ट्रगल करनी पड़ी, क्योंकि आपकी जिस हिसाब से एज है और इस एज में शुद्ध डोगरी वाला मुझे कोई सिंगर नहीं दिखता है।
मुझे जो सिंगिंग का शौक़ था वो तो बचपन से था वैसे, लेकिन जो मैंने क्लासिकल ट्रेनिंग ली थी वो मैंने 2010 में ली थी, जो कि मेरे सर थे लोसन कुमार जी, उनसे ली थी मैंने। फिर जम्मू में स्ट्रगल काफ़ी किया, मतलब एज ए सिंगर बहुत स्ट्रगल किया, बहुत किया। फिर म्यूज़िक डायरेक्टरों से मिले हम कि हाँ हमारा गाना कर दो, तो उनका होता था कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे भी दो, और वो काम मतलब टाइम पे नहीं करके देते थे, और जो हमारी मर्ज़ी का काम होता था वो नहीं करके देते थे। फिर मैंने सोचा कि क्यों ना म्यूज़िक डायरेक्शन भी खुद की जाए, जब आपको नॉलेज है, जब आप म्यूज़िक में घुस चुके हो। फिर मैंने म्यूज़िक डायरेक्शन जो मैंने खुद सीखी, मतलब यूट्यूब से सीखी, पढ़ा उसके बारे में, बुक्स पढ़ी, सारा कुछ उस पर स्ट्रगल करके मतलब दो साल मैंने उस पर अच्छे से दिए। और फिर मैंने तीन साल हो गए मुझे म्यूज़िक डायरेक्शन में, जिसमें मैंने एक साल जम्मू में म्यूज़िक डायरेक्शन किया, अब दो साल मुझे चंडीगढ़ हो गया, मैं वहाँ पे कर रहा हूँ अभी।
चलो डोगरी च गै गल्ल करनी है, ठीक है ना?
हाँ जी, हाँ जी, ज़रूर।
<laughs> ठीक है ना? फिर हिंदी च भी करगे क्योंकि ये प्रोग्राम बाहरी राज्य दे लोकें बी दिक्खना ऐ। मिगी एह् सनाओ तुस, संगीत ते गाना रियाज जेह्ड़ा सिक्खना, एह् अलग अलग चीजां होंदियां?
जेह्ड़ी म्यूजिक डायरैक्शन आंदी ऐ ओह् आई ऐ तुस कंपोज करना चीज जां तुस म्यूजिक बनाना, जेह्ड़ा अस म्यूजिक सुनने आं, जेह्ड़े म्यूजिक च जेह्ड़ी बीट बजदी ऐ जां ढोल बजदा ऐ, ढोलकी बजदी ऐ, इंस्ट्रूमेंट, हां जी, एह् चीजां एह् आई ऐ जेह्ड़ा म्यूजिक डायरैक्टर करदा ऐ।
एह् बी सिक्खने पौंदा ऐ। ठीक।
जेह्ड़ा रियाज होंदा ओह् होंदा तुं'दा वोकल दा, जेह्ड़ा तुसें गाना होंदा, सिंगिंग करनी ऐ जेह्ड़ी, एह्दे च मतलब सब तो ज्यादा जेह्ड़ा तुं'दा पैह्ला बेस होंदा ओह् होंदा क्लासिकल। आखदे सिक्खना बड़ा जरूरी ऐ, बगैर सिक्खे दे जेल्लै तक तुं'दा क्लासिकल इक प्लैंथ जिसी अस आखने डोगरी च प्लैंथ भरदे, जेह्ड़ी नींव होंदी ऐ ओह् क्लासिकल ऐ। जे तुं'दी नींव स्ट्रांग होग, थुआढ़ा अग्गें जेह्ड़ा म्यूजिक ऐ हर चीज तुं'दा अपने आप निखरी जाग सब कुछ जे तुसें सिक्खे दा ऐ। जे तुस इ'यां गै लग्गी पौगे फिर गाने च बी साफ लब्भी जंदा लोकें गी, क्योंकि एट the and music उ'ऐ जेह्ड़ा लोकें गी फील होंदा ऐ। जेल्लै लोक सुनदे, जेह्ड़े लोक अपने पर लेइयै सुनन, उ'ऐ चीज म्यूजिक ऐ, और सिक्खियै कीती दी होऐ ते बड़ी शैल चीज ओह् आंदी ऐ। फिर
ते जम्मू च तुसें सब कुछ सिक्खेआ, तुसें कुसलै पता चलेआ कि तुसें गी गाने दा बी शौक ऐ ते गाने तुसें अपना प्रोफेशन बनाना ऐ, म्यूजिक दा बी शौक ऐ, एह् बी सिक्खना ऐ, ते घर आह्ले किन्ना सपोर्ट कीता? क्योंकि सब तो पैह्ले घर आह्ले दी इजाजत लैना बड़ी जरूरी ऐ अगर इस फील्ड दे बिच जाना तुसें ते।
जेह्ड़ा जि'यां तुसें पैह्लें सनाया में कि मिगी बचपन तो शौक ते बड़ा हा गाने दा। स्कूल जंदे हे जेल्लै टीचरें आखना भला टैस्ट देओ, सारे बच्चें गी स'जा मिलनी, में गाना सनाइयै मैडम जी गाना सुन लैओ मेरे कोला। उ'नें गाना सनाना उ'नेंगी, उ'नें आखना चलो, हां, उ'नें आखना तूं रैह्न दे बड़ा शैल गाना।
उ'नें खुश होए, चलो ठीक है।
सारें दी हल्लाशेरी बड़ी मिली सारें दी।
अच्छा।
ते गान इ'यां गै शुरू होए, जेल्लै चार बंदे च गाना उ'नें बड़ा करना। फिर में सोचेआ कि मतलब सुनने दा बी बड़ा शौक हा बचपन तो, कि चंगी चंगी चीजां बचपन तो गै सुना दे, नुसरत फतेह अली खान साहब गी सुनना, शैल शैल चीजां सुननियां। ओह् कुतै रब्ब ने गै मतलब दिमाग च ते दिल च ओह् चीज पाई दी ही कि नेईं मतलब सिक्खो अग्गें। फिर माइंड च जे गाना होना, गान-, गांदा ते पैह्लें बी हा, लेकिन जे चीज सिक्खियै गाई दी ओह् ते बड़ी शैल औंदी। फिर, फिर क्लासिकल ट्रेनिंग लेई थोह्ड़ी जेही, जेल्लै ओह् लेई ते फिर पता चलेआ कि सिक्खना बड़ा जरूरी ऐ। जित्थै सुर डिगदे हे, जेह्ड़ी चीजां दी कमी ही ओह् क्लासिकल ने पूरी कीती, ओह् सिक्खियै हाली बी सिक्खा दे आं। ते क्लासिकल एड्डा बड्डा सागर ऐ जेह्ड़ा कदें मुक्की गै निं सकदा। जेह्ड़ा संगीत बहुत बड्डा सागर ऐ, कोई खत्म निं होंदा। ते स्ट्रगल पीरियड मेरा फिर ओही शुरू होई गेआ दो ज्हार नौ दस तो, जम्मू च जेह्ड़ा शुरू होया हा।
अच्छा।
ते जम्मू च बहुत स्ट्रगल कीती, प्लेटफार्म नेईं मिलेआ जम्मू च, जेह्दे कारण मिगी बाह्र जाना पेआ। ते गल्ल ही फैमिली सपोर्ट दी, में बेसिकली मकैनिकल इंजीनियर बी आं इक, इंजीनियरिंग कीती।
अच्छा।
ते तुसें पता कि प्रैशर बड़ा आंदा जेल्लै तुस इंजीनियरिंग करियै बैठे दे हो, सारे आखदे न जी नौकरी करो, जॉब करो, क्योंकि साढ़े जम्मू च कुछ मैंटैलिटी मतलब ही लेई ओह् आखदे न कि जेल्लै तुसें इंजीनियरिंग कीती ते तुसें नौकरी करो, सारे आखदे तूं डाक्टर बन जां इंजीनियर बन। आर्टिस्ट गी इन्ना निं आखदे कि यार आर्टिस्ट, ओह् पुछदे यार चलो ठीक ऐ, आखी ओड़गे केह् करने आं जी, सिंगिंग करने होन्ने। ओह् ते ठीक ऐ, कन्नै केह् करने होन्ने तुस, मतलब सिंगिंग गी इक लाइट लैंदे, मतलब इत्थै लेआ जंदा ऐ, लाइट लैंदे न।
बड़े मतलब लाइट।
हून एह् चीज अगर अस पंजाब दा कंपैरिजन, कंपैरिजन करचै ते उत्थै केह् चक्कर ऐ, उ'नें प्रोफैशन बनाई लेदा सिंगिंग गी। उं'दा पैशन जेल्लै पैशन प्रोफैशन बनी जाए ओह् उ'नेंगी फिर गौरमेंट बी सपोर्ट करा दी उत्थै, उं'दे पेरेंटल सपोर्ट ते है ही ऐ। बाकी मेरा एह् है कि मिगी फादर साहब दी बड़ी सपोर्ट रेही स्टार्टिंग तो, मेरी फैमिली दी बड़ी सपोर्ट रेही। में उ'नेंगी पैह्लें गै सनाई ओड़ेआ हा कि मेरी जेह्ड़ा एम ऐ, जेह्ड़ा में करना चाह्न्नां, ओह् इ'यै ऐ, म्यूजिक ऐ।
ठीक है, आपने इंजीनियरिंग की और आपने इसको अपना प्रोफेशन बनाया। चंडीगढ़ कब गए आप और वहाँ पर किन मुश्किलातों का सामना करना पड़ा? क्योंकि बाहरी राज्य, वहाँ पे चंडीगढ़ यूटी, और यहाँ से जम्मू वालों को वहाँ पे किस तरह से स्ट्रगल जो करनी पड़ी, काफ़ी ये।
मैं गया था 2018 में गया था मैं, जून में, मुझे याद है।
अच्छा।
तो जब यहाँ से निकला था, एक्चुअली कमल खान पाजी हैं जो बॉलीवुड सिंगर हैं, तो उनसे मेरी बात चल रही थी उस टाइम, तो उनके साथ मतलब अच्छे रिलेशन थे मेरे। उन्होंने मेरे को बोला था कि D SUN कुछ करना है तो एक काम कर, तू मोहाली शिफ्ट हो जा, कि यहाँ पे तेरे को सारे आर्टिस्ट वहीं पे मिल जाएंगे, जहाँ पे तू रहेगा वहाँ पे सारा कुछ मिल जाएगा। मैं भी मतलब सुन के माइंड में ये पता नहीं होता ना कि बंदा जब निकलता है कि आगे का कुछ पता नहीं था, निकल गए यहाँ से। भगवान को बोला कि बस अगर निकाल रहे हो आपने देखना सब कुछ। पहुँच तो गए वहाँ पे, फ्लैट लिया, सब कुछ किया, लेकिन स्टार्ट बहुत मुश्किल था। सर्वाइवल वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ के खर्चे यहाँ से खर्चे से डबल है।
बिल्कुल। और वो भी अनजान शहर।
हाँ, अनजान शहर में कोई जानता नहीं था, लेकिन भगवान ने इतनी मतलब कृपा कर दी कि जब वहाँ पे गए, खुद अप्रोच किया कुछ लोगों को, कुछ सिंगर्स को अप्रोच किया। स्टार्टिंग में जाते ही मतलब अच्छे लिंक्स बन गए, उनको मिल रहे थे जब वो मुझसे, उनको लगा कि हाँ थोड़ा बहुत टैलेंट है तो उनके साथ काम करके देखते हैं। जब उनके साथ काम किया as a music director, earning मेरे को वहाँ से हो गई, और एज ए सिंगर तो वो चल रहा अपना, क्योंकि म्यूज़िक तो मैं खुद ही करता हूँ, तो वो फिर अभी चल रहा अभी तक। तो अभी फिर मैंने मूवी में वहाँ पे अप्रोच हुई थी मेरी उनके साथ, अ, कपिल बत्रा जी जो कि काफ़ी बड़े प्रोड्यूसर हैं पंजाब के, उनके साथ मेरी मीटिंग हुई। उन्होंने फिर मेरे से सॉन्ग लिया था एक, उनकी मूवी आई थी गैंगस्टर वर्सेस स्टेट, जो कि all over the world release हुई थी, वो जम्मू में भी रिलीज़ हुई थी वेव सिनेमाज में। उसका जो टाइटल ट्रैक था यमदूत, उसमें सारा म्यूज़िक मेरा था, एक पैरा मेरा गाया हुआ और एक पैरा मेरा लिखा हुआ था उसमें।
ये पंजाबी फिल्म थी।
हाँ जी, पंजाबी फिल्म थी। तो वो मेरा म्यूज़िक रहा। और बाकी जो बड़े सिंगर्स हैं उनके साथ अभी भी काम चल रहा है और आधों के साथ कर चुके हैं, अभी उनके म्यूज़िक बन रहे हैं और अपना भी चल रहा है वहाँ पे।
जो मैंने यूट्यूब में आपके ये दो वीडियोस देखे, एक में आप गा रहे हैं, दोनों में खैर एक हनुमान चालीसा और एक दूसरा गाना। ये जो गाना डोगरी में है, ये आपने खुद लिखा हुआ है, खुद कंपोज किया हुआ है क्या? मतलब कि या शब्द किसी और के, लिरिक्स कोई और होगा तो आप
ये एक्चुअली जो लिखा हुआ है वो विनय प्रताप है, वो रहते हैं इधर गो मनासा जगह है यहाँ पे जम्मू में।
कहाँ के हैं? अच्छा, वो भी जम्मू के हैं अपने, ठीक।
हाँ जी, हाँ जी। एक्चुअली इस गाने का प्लान हमारा तीन साल पहले का था, जब मैं जम्मू में था। तो तब हमने सोचा था कि एक डोगरी में कुछ रेवोल्यूशन लाते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे अभी तक क्या चल रहा है कि पुरानी कॉम्पोजिशंस उसी को मतलब तोड़ मरोड़ के गाया जा रहा है, जो हमारी पुराने गा के गए हैं, जैसे भला सिपाहिया डोगरिया, वो गाने 25-30 साल पहले के आए हुए हैं, लेकिन हमें जो हमारे सिंगर्स हैं वो अभी भी वही गा रहे हैं,
अच्छा, मतलब नया नया गाना नहीं दे पा रहे,
वही वही वही, क्योंकि हमें पुराना जो पुरानी चीज़ें हैं वो बहुत अच्छी हैं, नो डाउट वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं।
उसको संजो के संजोना तो है ही है ना उसे।
हाँ, वो चीज़ें बहुत अच्छी हैं, वो तो एक मतलब वो तो एक पहले की वो अपनी जगह बना के चली गई हुई हैं, लेकिन हमें अपनी जगह भी बनानी है। एक जो मॉडर्न म्यूज़िक है उसके साथ हम कुछ डोगरी का नया लाएं, हाँ कुछ फ्यूजन हम लाते।
पुराने के साथ नया भी तो पेश करना पड़ेगा।
तीन साल पहले मेरा प्लान बना था कि एक डोगरी एल्बम करते हैं जिसका म्यूजिक होगा वो बॉलीवुड लेवल का होगा और वो अलग होगा सबसे, मतलब कि डोगरी गाने जो ऑल ओवर द वर्ल्ड बजे हैं वो। उस टाइम पे कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे बन गए हमारे कि वो एल्बम डिले हो गई थोड़ी सी। अब क्या हुआ कि अब तीन साल बाद जब मैं चंडीगढ़ में था तब मैं वहाँ पे पंजाबी गाने बहुत कर चुका था। मैं मतलब near about seventeen to eighteen songs Punjabi में कर चुका हूँ वहाँ पे। फिर मेरे माइंड में वो गाना अभी तक मेरे माइंड में था कि यार वो गाना करना है, करना है, डोगरी गाना करना है जैसे मर्जी। तो अभी जुलाई में फिर मेरा प्लान था, तो मैंने उसकी कंपोजिशन पहले कुछ और थी, मैंने कंपोज उसका सारा चेंज किया कि इसको और नई चीज़, मतलब अब जब आप काम करते हो आपका एक्सपीरियंस ऑटोमेटिकली बढ़ता जाता है, कि फिर ये सोचा कि क्यों ना इसको और थोड़ा बॉलीवुड स्टाइल में।
थोड़ा सुर लगा दीजिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने तो दिखा तो दिए दर्शकों का, ठीक है, लेकिन वो म्यूजिक के साथ यहाँ पे थोड़ा सा आपका सुर भी थोड़ा सुन लेंगे।
हाँ, मैं वही गाना सुनाता हूँ। नहीं थमोंदे वगदे जांदे अखियां चों मारन छालां, नहीं थमोंदे वगदे जांदे अखियां चों मारन छालां, Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, ए Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, तेरी यादां मिगी सौन बी नी दिंदियां, तेरी यादां मिगी रोन बी नी दिंदियां, ए Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, Athroo कि'यां संभालां मैं, दरे रा रे रा रा, दरे रा रे रा रा। Thank you.
बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, मुझे ये बताओ कितना वक्त लगता है एक गाने को कंपोज करने में, और फिर जिस तरह से आप इस पे विजुलाइज करते हैं और प्रेजेंट करते हैं, वीडियो बनाते हैं, कितना वक्त लग जाता है गाने को? क्योंकि हमें तो पाँच मिनट लगते हैं देखने में।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा सबसे जो देख रहे हैं कि एक आर्टिस्ट की एक सॉन्ग के पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, क्योंकि सबसे पहले एक लिरिसिस्ट उस पर बहुत मेहनत करता है लिखने में, वो अपने इमोशंस डालता है।
<laughs>
फिर एक जो कंपोज़र होता है, एक म्यूज़िक डायरेक्टर होता है, वो एक एक इंस्ट्रूमेंट, उसकी एक एक कॉम्पोजिशन, एक एक चीज़ की जो लोगों को पसंद है उस पर कम से कम वो पाँच दस दिन लगाता है उसको बनाने में, एक प्रॉपर प्लॉट तैयार करने में। उसके बाद सिंगर अपनी पूरी जान डालता है, दो तीन दिन लगाता है उसको गाने में। फिर उसके बाद आते हैं जो बाकी इंस्ट्रूमेंट रह जाते हैं, वो सिंगर के वोकल्स के बाद वो आते हैं। उसके बाद आता है मिक्सिंग प्रोसेस, फिर उसकी मिक्सिंग होती है सॉन्ग की, फिर उसकी मास्टरिंग होती है, उसके बाद उसकी वीडियो बनती है सॉन्ग की, जो कि वीडियो का भी प्रोसेस लंबा होता है, दस पंद्रह दिन का चलता है वो, उसमें कलर ग्रेडिंग आ जाती है, तो उसके जो सिंग शॉट्स होते हैं वो अरेंज करना, तो ये काफ़ी एक सॉन्ग को आप मिनिमम एक महीना लग जाता है अगर आप प्रॉपर वीडियो के साथ कर रहे हो तो।
अच्छा,
लेकिन वही है कि कुछ मतलब कमेंट्स ऐसे आ जाते हैं कि यार ये क्या गाना है ये। एटलीस्ट मैं यही बोल रहा हूँ कि सबसे रिक्वेस्ट होती है कि एक बारी पूरा जो पाँच मिनट, क्योंकि उस पाँच मिनट के पीछे उन बंदों ने पचास दिन दिए होते हैं, तो उनको एक बारी पूरा सुन लो, उनको अप्रिशिएट करो तो उनको अच्छा लगता है। क्योंकि कलाकार जो, हाँ, कलाकार सिर्फ एक तारीफ़ का भूखा होता है, उसको तारीफ़ कर दो वो वहीं पे खुश है।
मतलब मेहनत को थोड़ा सा। डी सन नाम कैसे पड़ा?
डी सन मेरा जो ओरिजिनल नाम था, जैसे कि सुनंदित नाम था, तो जब मैं पंजाब में गया था, एक्चुअली जब डी सन था वो मैंने जम्मू से ही वो कर लिया, क्योंकि पंजाब का जो ट्रेंड गाने का म्यूज़िक करते हैं उसमें हमें अपनी चैंट्स डालनी पड़ती है, तो हमारा नाम उसमें डालना पड़ता है हमें, तो वो जितना शॉर्ट हो वो मतलब ज़्यादा अच्छा लगता है, वो शॉर्ट करना पड़ता है मैंने।
अच्छा अच्छा, जिसमें वो अपना नाम बोलते हैं।
हाँ, जिसमें नाम आता है, आप कोई भी सॉन्ग सुन लो पंजाबी म्यूज़िक डायरेक्टर का नाम आता है, तो चैंट्स वहाँ पे मतलब बहुत ज़रूरी हो गया आजकल, एक ट्रेंड भी बन गया, तो कहते हैं ट्रेंड के साथ आपको चलना चाहिए। तो मेरा नाम सुनंदित था, जब हम वो चैंट्स में भी यूज़ कर रहे थे वो बहुत बड़ा नाम था। जब मैंने कंपनी के साथ वहाँ पे एक मैं साइन हुआ था तो मुझे कंपनी की भी पीछे से मतलब सजेशन आई थी कि आप आपको अपना नाम शॉर्ट करना पड़ेगा, तो वो मुझे कुछ और नाम दे रहे थे, उन्होंने जो मुझे नाम दिया था वो साहिब था, वो कहते हैं आपका नाम चेंज कर रहे हैं, तो मैंने कहा नाम चेंज नहीं कर सकते हम, हम सुनंदित को काट के छोटा करके हम सुनंदित का कुछ करते हैं। तो फिर हमने किया था कि सुनंदित का हमने सन किया था, जो डिट था उसका सुनंदित का हमने डी उसका स्टार्टिंग में लगाया था, तो उसका डी, हाँ, उसके लिए हमें काफ़ी सोचना पड़ा था, काफ़ी सारे नाम आए थे, वो रिजेक्ट हो गए, एंड में डी सन उन्होंने मतलब ये फाइनल हुआ था हमारा।
अच्छा, इसके लिए भी काफी मेहनत करनी पड़ी होगी। ठीक है जी सर, मुझे ये बताओ, आप एक्टिंग भी जानते हैं, ठीक है, सिंगिंग भी आप जानते हैं, म्यूजिक आपने दिया हुआ है, एडिटिंग आप जानते हैं, इन टफ कौन सा है?
हाँ जी, हाँ जी। सबसे जो टफ मुझे लगता है वो म्यूज़िक ही होता है, क्योंकि मैं सब कुछ कर लेता हूँ, वीडियो एडिटिंग भी कर लेता हूँ, सब कुछ कर लेता हूँ, लेकिन जो म्यूज़िक बनाना होता है वो सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि कई बार आपके ऐसी चीज़ आपके दिमाग में अटक जाती है, वो आपके तीन दिन भी लगा सकते हैं, तो कोई चीज़ वो ऐसी भी होती है जो तीन मिनट में निकल जाए। वो सारा कुछ मतलब all depends on your mood कि अगर आपका मूड सही है, म्यूज़िक एक ऐसी चीज़ है बिल्कुल शांत मतलब होना चाहिए, सब कुछ आप शांति में कर रहे हो, फिर आपका कंसंट्रेशन वहाँ पे बनता है।
अच्छा,
एडिटिंग तो मतलब हम कर लेते हैं कि हेडफोन्स लगाए, गाना सुनते सुनते भी हम कर लेते हैं, ये शॉट यहाँ पे लगाना, ये ऐसे करना, वो हो जाता है। लेकिन जब म्यूज़िक बनाने की बारी आती है, चैलेंजेस बहुत होते हैं कि हाँ आर्टिस्ट को पसंद आ रही है चीज़ या नहीं आ रही है, जिनके लिए हम बना रहे हैं, रिजेक्शंस भी मिलती हैं, वो बोलते हैं यार यहाँ से सही नहीं है, यहाँ पे ऐसे कर दो, तो ये सबसे टफ जॉब होती है मेरे लिए। मतलब
कोई ऐसा गाना जिसमें बहुत ज़्यादा दिन लगे हो, आपने खुद तो ठीक है, आपके लिए तो ठीक था, आपने वो कर दिया, फिर आपके दोस्त वगैरह जो भी आपके साथी होंगे उन्होंने कहा नहीं कुछ और चेंजेस करते हैं, फिर आपको वो नहीं पसंद आया होगा, फिर आपने और भी चेंजेस किए होंगे। कोई ऐसा है जिस गाने में बड़े ज़्यादा दिन लग गए हो, सोच सोच के कि किस तरह से और ज़्यादा बेहतर बनाया जाए?
मेरा एक सॉन्ग था अभी रिसेंटली आया था, तेरियाँ सॉन्ग था वो, तो वो उस पर था, क्योंकि उसमें मैंने पहले पंजाबी म्यूज़िक करा था। जब मैं, मेरी आदत है मैं सबसे रिव्यूज़ लेता हूँ, मैं बताता नहीं हूँ कि ये मेरा सॉन्ग है, सारे फ्रेंड्स को भेज के यार ये गाना आया नया, किसी का सुनना ये कैसा है। फिर जो अगर वो बोलते हैं कि हाँ यार गाना बहुत अच्छा है, फिर मैं बोल देता हूँ कि हाँ ठीक है, अगर उनको पसंद आ रहा है, क्योंकि मेन तो ऑडियंस है जिन्होंने सुनना है, उनके रिव्यूज़ ज़रूरी हैं, तो उनको पढ़ना ज़रूरी है।
अच्छा।
जब वो बोल देते हैं कि हाँ ठीक है, म्यूज़िक डायरेक्टर्स जो अपने फ्रेंड्स हैं उनके रिव्यूज़ लेता हूँ, अगर उनको पसंद आ गया तो ठीक है, फाइनल हो जाता है। अगर नहीं आए फिर मैं मतलब अपना नाम तो मैं ऐसे ही नहीं बताता कि ये मेरा सॉन्ग है, फिर उसमें मैं चेंजेस कर लेता हूँ। फिर उसमें मैंने स्पेनिश थोड़ा सा किया था, स्पेनिश म्यूज़िक के साथ उसको करके फिर मतलब रिलीज।
अच्छा, ये स्पेनिश म्यूजिक।
हाँ।
Decent music.
ओ कातों जाना ना रुस के तू जा सोहणिया, तेरे बाझों ना दिल दा कोई राह सोहणिया। ओ तैनू किन्ना मनावां मैं, ओ तेरे तरले पावां मैं। ओ तैनू किन्ना मनावां मैं, तेरे तरले पावां मैं। ओ तैनू कदरां ना मेरियां। तेरियां मैं तेरियां, तेरियां मैं तेरियां।
तो फिर तो फिर काफ़ी तालीम हासिल करनी पड़ती है। ये तो ऐसे लगता है कि हाँ जी बड़ा आसान है जी, एक वो हारमोनियम ले लिया, एक वो गिटार ले लिया, तबला ले लिया, हो गया जी म्यूजिक तैयार।
हाँ। ये मतलब मुश्किल काम है, एक एक इंस्ट्रूमेंट हमें देखना पड़ता है, बीट्स देखनी पड़ती है, जो बीट्स बनती हैं, इंस्ट्रूमेंट आप क्या बजा रहे हो, सारंगी बजा रहे हो, कीबोर्ड बजा रहे हो, हारमोनियम बजा रहे हो।
अच्छा जी सर, अ, कितनी अपने कितनी फिल्मों में ये अपने आप गाना गा चुके हैं या म्यूजिक दे चुके हैं?
मैं जो अपने गाने कर चुका हूँ वो मैं, अ, sixteen to seventeen Punjabi songs कर चुका हूँ। डोगरी सॉन्ग अभी आपने सुना ही, हाँ जी हाँ जी, डोगरी सॉन्ग अभी आपने Athroo सुना ही होगा, जिसको फेसबुक यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा प्यार मिला है।
मतलब एल्बम भी है फिल्म और
और जो मेरे तीन हिंदी सॉन्ग्स आ चुके हैं, और, अ, पंजाबी मूवी जो मैंने बताया गैंगस्टर वर्सेस स्टेट में मेरा सॉन्ग आ चुका है। अभी कपिल बत्रा प्रोडक्शन से एक मूवी और है, उसमें भी मेरा सॉन्ग आ रहा है। तो अभी इनके काम चल रहे हैं अभी।
तो डोगरी के लिए भी कुछ है आपका?
हाँ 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 हाँ, डोगरी में अभी मेरी पूरी एल्बम आ रही है, अ, डोगरी की एल्बम, जो हम सोच रहे हैं कि हम हर महीने की छब्बीस तारीख को एक डोगरी गाना हर महीने की छब्बीस तारीख को हम रिलीज़ करेंगे हर महीने।
अच्छा,
ये मतलब हमारा भी प्लान है। तो अभी आगे वाला भी रेडी हो रहा है, वो चल रहा है, अभी उस पर भी काम चल रहा है।
मतलब कि आठ नौ दिन के बाद एक गाना हम देख लेंगे यूट्यूब पे डोगरी, क्योंकि मैंने भी कहा था शुद्ध शुद्ध डोगरी।
हाँ हाँ ज़रूर ज़रूर, डोगरी गाना बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो डोगरी गाना आपको हर महीने हमसे मिलेगा। अब हर महीने की छब्बीस तारीख को हर एक डोगरी गाना हमारा ज़रूर आएगा, और वो भी मतलब बिल्कुल डिफरेंट जेनर्स में, बिल्कुल डिफरेंट म्यूज़िक के साथ।
ठीक ठीक है। कोई फिल्म की भी तैयारी चल रही है डोगरी में?
हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अभी डोगरी, अ, मूवी की भी एक अभी प्लानिंग चल रही है, तो जो कि अभी हमारे जो राइटर है जिन्होंने गाना लिखा था Athroo Song, तो वही मतलब इसकी सारी स्क्रिप्ट, अ, स्क्रिप्ट लिख रहे हैं। क्योंकि मैंने उनको बोला था कि मुझे स्क्रिप्ट वैसी नहीं चाहिए जैसे कॉमन, अ, डोगरी मूवीज़ आई हुई हैं पहले, वो स्क्रिप्ट मुझे अभी नहीं चाहिए, कुछ नया हो, डोगरी में भी कुछ नया आए जो कि लोग देखें कि यार डोगरी में भी ये चीज़ हो सकती है, जो बाहर भी लोग देखें। हमारी कोशिश ये नहीं होगी कि सिर्फ हम वो चीज़ जम्मू में चलाएं, हमारी कोशिश ये रहेगी कि हम पंजाब में भी रिलीज़ करें, दिल्ली में भी करें, मुंबई में भी करें, वहाँ के आर्टिस्ट यहाँ पे आके भी काम करें कि हाँ हम उनको अप्रोच करें, क्योंकि हमारे रिलेशंस हम उनके साथ, अ, बहुत अच्छे हैं। अगर वो यहाँ पे आके हमारे साथ एक दो आर्टिस्ट काम करता है, बाकी हमारी पूरी टीम जम्मू की होती है, तो हमें उनसे भी फ़ायदा हो जाएगा और उनको हमसे भी होगा, और हमारी डोगरी भी बहुत मतलब अच्छे लेवल पे निकल के आएगी।
कल्चर ठीक है।
कोरोना चल रहा है इस समय, ठीक है, कोविड नाइन्टीन, काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा, काम पर भी असर पड़ा होगा इस पर।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे कि मोहाली में था मेरा स्टूडियो है, चंडीगढ़ मोहाली में।
अच्छा, खुद का स्टूडियो आपका?
हाँ जी हाँ जी, मेरा मोहाली में स्टूडियो है। तो हमारे जो क्लाइंट्स थे वो मैक्सिमम क्लाइंट्स हमारे होते हैं बाहर के।
अरे बहुत बेहतर,
अब दिल्ली के भी आ रहे थे, मुंबई के भी आ रहे थे, तो हमारी जो वहाँ पे सोसाइटी है वो मतलब उनको एंट्रेंस नहीं दे रही वो, ओके हमारी बिल्कुल बैन कर दी है ना एंट्रेंस। उन्होंने टाइमिंग रखी हुई है कि इस टाइम से इस टाइम तक आप बाहर जा सकते हो। वो भी जो सोसाइटी के अंदर रहते हैं वो बाहर जा सकते हैं, लेकिन जो बाहर के हैं वो अंदर नहीं आ सकते। अब दिल्ली में जैसे ज़्यादा केसेस है तो उनको वो आने नहीं दे रहे। तो मेरे क्लाइंट्स दिल्ली के बहुत ज़्यादा थे, हरियाणा के क्लाइंट्स थे, उनको उन्होंने आने नहीं दिया।
मतलब काम पे असर पड़ा।
वो काम पे हमारे बहुत असर पड़ा। पंजाब के जो थे वो तो चलो आ जा सकते हैं क्योंकि वो लोकल्स हैं, लेकिन जो वहाँ के वो नहीं आ पा रहे थे, तो वहाँ पे हमें बहुत नुकसान हुआ अभी म्यूज़िक इंडस्ट्री को। लेकिन अब तो वैसे गवर्नमेंट ने वहाँ पे परमिशन दे दी हुई है कि आप आर्टिस्टों के लिए परमिशन आ गई है।
चलिए, एक आखिरी सवाल है सर, हम जैसे यूट्यूब पे या फेसबुक पे कई ऐसे जम्मू के टैलेंटेड आवाज़ सुनने को मिलती है, देखने को मिलती है, लेकिन उनको सही प्लेटफॉर्म नहीं मिलता, मिल पाता, और वो जो टैलेंट है, वो आवाज़ वो दब कर रह जाती है। इसको अगर पहचान देनी हो तो क्या आप क्या कहेंगे, किस तरह से, अगर कोई आप भी तो मदद करने के लिए आगे आएंगे, किस तरह से?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जो मेरे से हो पाएगा, जैसे मेरा मोहाली स्टूडियो जो है, मतलब जो चाहते हैं मैं, लेकिन मैं वही बोलूँगा कि वैसे आर्टिस्ट ना हो जो सिर्फ टीवी पे देखते हैं कि हाँ ये वो आर्टिस्ट है, मैंने यही बनना है, क्योंकि उनका स्ट्रगल हमें देखना पड़ता है। अगर वो बंदे आज, हाँ टैलेंट बहुत ज़्यादा है, मैं बार बार यही बोलता हूँ कि जितना शायद जम्मू में टैलेंट है इतना बाहर बहुत, अ, मैं पंजाब में काम कर रहा हूँ, मैं शायद ये समझता हूँ कि जम्मू में ज़्यादा ही टैलेंट होगा, बहुत ज़्यादा टैलेंट है, क्योंकि जम्मू में जो सामने आए हैं वो हमेशा जम्मू के आर्टिस्ट हमारे वॉइस ऑफ पंजाब जीत के आए हैं, आवाज़ पंजाब दी जीत के आए हैं, सारेगामापा जीत के आए हैं और अच्छा नाम करके आए हैं बाहर।
मतलब टैलेंट तो बहुत है जम्मू में,
यही बोल रहा हूँ, सबसे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट गवर्नमेंट से होगी कि गवर्नमेंट सपोर्ट बहुत ज़रूरी होती है जो हमारे आर्टिस्ट के लिए, क्योंकि एक होता है कि हमें हमारी गवर्नमेंट को उनके लिए फंड्स रखने चाहिए। अगर ये आते हैं ना आर्टिस्ट, अगर टीवी पे आपके प्रोग्राम करने आते हैं छोटा सा आधे घंटे का, तो इनको एक छोटा सा इनकी एक फ़ीस होनी चाहिए कि हाँ अगर हम इनसे कुछ करवा रहे हैं तो इनको एक कुछ चेक दे दें, पाँच हज़ार का, दस हज़ार का, क्योंकि आर्टिस्ट सब कुछ छोड़ के अगर वो आर्टिस्ट है उसका काम भी वही है, उसका प्रोफेशन भी वही है, अगर वो भी अपने घर पे कुछ, उसको भी अपना घर चलाना है, तो अगर उसको कुछ मिलेगा तो उसके घर वाले तभी उसको सपोर्ट करेंगे कि अगर हाँ कुछ इनकम आ रही है तो ये काम। तो इसके लिए गवर्नमेंट की सपोर्ट भी बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स जो कर रहे हैं सपोर्ट, उनकी सपोर्ट भी बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स को भी चाहिए कि हाँ अगर हम बाहर का देख रहे हैं, हम फॉरेन का देखते हैं कि उनके ग्राफिक्स बहुत अच्छे हैं, उनकी मूवीज़ बहुत अच्छी हैं, उनके म्यूज़िक बहुत अच्छे हैं, क्योंकि वो सपोर्ट कर रहे हैं अपने बच्चों को इन चीज़ में। वो ये नहीं बोल रहा कि सिर्फ सिर्फ इंजीनियर बन जाओ या सिर्फ डॉक्टर बन जाओ, क्योंकि अगर इंडिया को, मैं सिर्फ जम्मू की बात नहीं कर रहा हूँ, अगर सिर्फ इंडिया को ही पूरे लेके जाना आगे, तो हर फील्ड में हमें लेके जाना, मीडिया फील्ड में भी या म्यूज़िक फील्ड में भी, हर चीज़ में नाम आगे होना चाहिए हमारा। तो उस चीज़ में हमारे पेरेंट्स को सपोर्ट करने, हाँ हमारे पेरेंट्स की सपोर्ट बहुत ज़रूरी है।
और जैसे बच्चों को
और जो आगे आना चाहते हैं उनसे मैं यही बोलना हूँ, मतलब बोलना चाहूँगा कि पहले रियाज जो कि बहुत ज़रूरी है, सीख के आगे आओगे तो मतलब आप स्टेज पे भी लाइव गा सकते हो। कल को ये नहीं होगा कि आप पीछे गाने बजा रहे हो और आग, आगे सिर्फ आप मुंह हिला रहे हो, वो चीज़ नहीं होगी। सीख के जो अच्छे आर्टिस्ट हैं उनके लिए मैं भी हमेशा बैठा हूँ और जहाँ तक मेरे से हो पाएगा मैं पक्का सपोर्ट उनको मेरी तरफ से रहेगी। आप चंडीगढ़ आ सकते हैं मेरे पास, आप मुझे जम्मू में कांटेक्ट कर सकते हैं। जम्मू में भी मैं काम करता हूँ, जैसे मैं अभी आया हूँ जम्मू में भी मैं काफ़ी रिकॉर्डिंग्स करके मतलब अभी करी है मैंने, तो मैं दोनों साइड कर रहा हूँ काम। तो मेरे से जहाँ तक हो पाएगा, जितना हो पाएगा मैं ज़रूर उनको सपोर्ट करूँगा, क्योंकि मेरे ऑब्वियस सी बात है, मेरा होम टाउन है, तो मुझे अच्छा लगेगा कि हमारे मतलब हमारे यहाँ के बच्चे आगे आएंगे। तो Thank you so much.
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डीसन। तो डीसन एक ऐसे युवा प्रतिभाशाली जिनका एक एम है कि एक बेहतर सिंगर बनना, और डोगरी को जिस तरह से ये प्रमोट कर रहे हैं उसके लिए भी डीसन आपको बहुत बहुत बधाई। और युवाओं के लिए भी इन्होंने कहा है कि अगर कोई किसी में टैलेंट है और सोचता है कि उसे सिंगर बनना है या कुछ बनना है, तो उसके मदद के लिए भी ये आगे आएंगे। लेकिन पहले आपको अपने आप में आत्मविश्वास जगाना होगा और दूसरा रियाज करना होगा। और तीसरा मैं ये कहना चाहूँगा कि ऐसी प्रतिभाओं को ढूंढिए जो जम्मू का नाम रोशन कर रही हैं। फिलहाल इजाज़त दीजिए, नमस्कार।